अलवर के भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा के सदस्य यासीन खान उर्फ यासीन पहलवान पर करीब 20 लोगों ने जयपुर से अलवर आते समय नारायणपुर में गाड़ी रोककर हमला कर दिया, जिसमें यासीन खान गंभीर रूप से घायल हो गए थे, जिसके बाद इलाज के लिए उन्हें जयपुर के सवाई मानसिंह अस्पताल में रेफर कर दिया गया, लेकिन अधिक खून बहने से उनकी मौत हो गई। बताया जा रहा है कि आपसी रंजिश के चलते यह हमला हुआ है। हमलावर अलवर के बेलका गांव के रहने वाले हैं। हमलावरों ने पहले यासीन की गाड़ी को रोका, फिर बंदूक दिखाकर बाहर निकाल दिया। उसके बाद यासीन पर लोहे की रॉड और हथौड़े से हमला कर दिया। हमले के वक्त यासीन के साथ भाजपा के दो नेता कार में मौजूद थे। आपसी रंजिश के चलते हमलावरों ने भाजपा नेता की कार के आगे पीछे कार लगाकर उन्हें रोका और हथौड़े और रॉड से हमला कर उनके दोनों पैर तोड़ दिए। यासीन के सर पर और चेहरे पर भी गंभीर चोटें आई थी। गंभीर रूप से घायल हुए यासीन को इलाज के लिए जयपुर रेफर कर दिया गया था। खबरों के मुताबिक होंडा सिटी कार से भाजपा नेता मुंगस्का अलवर निवासी यासीन खान समेत दो अन्य लोग घाटा की ओर जा रहे थे, जहां विजयपुरा के पास स्कॉर्पियो और थार गाड़ी में सवार होकर आए करीब 20 बदमाशों ने यासीन खान की गाड़ी के आगे गाड़ी लगाकर उन्हें 20 सड़क पर रोक लिया और उन पर हथौड़े और लोहे की रॉड से हमला कर उनके दोनों पैरों को बुरी तरह से कुचलकर वहां से फरार हो गए। बदमाशों ने यासीन की होंडा सिटी कार के शीशे भी तोड़कर उन्हें क्षतिग्रस्त कर दिया। पुलिस ने हमलावरों की तलाश शुरू कर दी है। यासीन खान उर्फ यासीन पहलवान अलवर के मुंगस्का के रहने वाले थे। उनका ट्रांसपोर्ट का व्यवसाय था। पहलवान करीब 20 साल से भाजपा से जुड़े हुए थे। यासीन गुरुवार को अलवर के पूर्व सभापति राज दुलारी शर्मा के बेटे परमिंदर शर्मा और बीजेपी नेता एडवोकेट जितेंद्र शर्मा के साथ कार से जयपुर जा रहे थे।